चलिए आज बनाते हैं चने से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। बहुत ही कम समय में आप इस recipe को बना करके तैयार कर सकते हैं। छोटे से लेके बड़ों तक सभी को यह नाश्ता बहुत पसंद आता है। सबसे अच्छी बात कि कम मेहनत में आप इस recipe को बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए आज की recipe शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस recipe को बनाने के लिए सबसे पहले गैस पे चढ़ा दे पैन या फिर कढ़ाई, और मैं पैन में डाल रही हूँ एक कप पानी। पानी के मेजरमेंट आप किसी भी कप या कटोरी से कर सकते हैं। पानी डालने के बाद इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक और सबसे पहले गैस का फ्लेम हाई करते हुए पानी में एक उबाल आ जाने देंगे। देखिए पानी में एक उबाल आ गया है, इसे सबसे पहले हम मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप चावल का आटा। चावल का आटा ऐड करने से पहले आप गैस का फ्लेम एकदम लो कर दें। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप चावल का आटा घर में ही बना सकते हैं। चावल को धो करके दो घंटे के लिए पंखे के हवा में छोड़ दें, या फिर चावल का आटा बनाना पसंद नहीं करते हैं तो सूजी से भी इस नाश्ते को आप बना सकते हैं। अगर आप एकदम बारीक वाली सूजी इस्तेमाल कर रहे हैं तो अच्छा है, मोटा सूजी इस्तेमाल कर रहे हैं तो सूजी को पीस करके इस्तेमाल करें। चावल और पानी को अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसे ढक करके छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए, ताकि चावल का आटा थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। पाँच मिनट के बाद चावल का आटा थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसे मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे। इसी के साथ इसमें ऐड कर देंगे आधी छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। लाल मिर्च ऐड करने से इस नाश्ते का लुक थोड़ा सा अच्छा आता है और थोड़ा सा ये तीखा बन जाता है। इसी के साथ हाथों में आप थोड़ा सा तेल लगा लें और इसको मसल करके अच्छे से एकदम सॉफ्ट सा डो बना करके आप तैयार कर लें। अब एक छोटी सी टिप जिसे आप ध्यान में रखिएगा, अगर आप चावल का आटा एक कप इस्तेमाल कर रहे हैं, पानी भी एक कप इस्तेमाल कर रहे हैं, तो अगर आपको लग रहा है कि चावल का आटा थोड़ा सा गीला हो गया है ठंडा होने के बाद, तो उसमें आप थोड़ा सा सूखा चावल का आटा ऐड करके इस तरीके से आप डो के फॉर्म में बना सकते हैं। आटा लगाने के बाद साइड में रख देंगे। गैस पे चढ़ा दे रही हूँ फिर से एक पैन, और पैन में डाल रही हूँ एक चम्मच सरसों का तेल। अगर आप सरसों का तेल खाना पसंद करते हैं तो जरूर डालें, नहीं खाना पसंद करते हैं तो रेगुलर तेल भी आप डाल सकते हैं। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा आधा छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा को सबसे पहले क्रैकल हो जाने देंगे। जैसे ही जीरा अच्छे तरीके से भुन जाएगा इसमें ऐड कर देंगे दो हरी मिर्ची बारीक कट करके, और साथ ही ऐड कर देंगे एक प्याज एकदम बारीक कट करके। अब गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए प्याज को हम भूनेंगे, लेकिन प्याज को ज़्यादा देर के लिए हमें बिल्कुल भी नहीं भूनना है, बस प्याज को हमें हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है। देखिए दो मिनट हो चुका है, प्याज भुन चुका है अच्छे तरीके से। इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक शिमला मिर्च जिसे बारीक बारीक काट करके यूज कर रही हूँ। इसी के साथ दो चम्मच ऐड कर रही हूँ कद्दूकस किया हुआ गाजर। अगर आप इसमें बीन्स डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, लेकिन बारीक बारीक काट करके। अगर टमाटर डालना चाहते हैं टमाटर भी आप डाल सकते हैं, लेकिन बारीक बारीक काट करके। अब सब्जी ऐड करने के बाद सब्जी को अच्छे तरीके से हम भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तब तक चलिए एक छोटी सी तैयारी कर लेते हैं। अब इधर मैं ले रही हूँ वन फोर्थ कप चना, जिसे मैं हल्का सा गर्म पानी में इसे दो घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ दी थी। ये उबला हुआ चना नहीं है, बस फुलाया हुआ चना है। अगर आपके पास उबला हुआ चना है तो उससे भी इस नाश्ते को आप बना सकते हैं। चने को हम डाल देंगे मिक्सर के जार में। इसी के साथ ऐड कर रही हूँ एक आलू।
आलू को सबसे पहले छील करके धो करके साफ कर ले और छोटे छोटे पीसेज में काट सकते हैं। आप चाहें तो आलू को स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ ऐड कर रही हूँ चार लहसुन की कलियाँ और बिना पानी डाले हुए सबसे पहले इसे पीस करके तैयार करें। अगर चने को पीसने में आपको दिक्कत आ रही हो तो एक छोटा चम्मच पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आपको पानी नहीं डालना है। और देखिए इस तरीके से हम इसे दरदरा सा पीस करके तैयार कर लेंगे। चलिए गैस की तरफ चलते हैं। दो से तीन मिनट हो चुका है, सब्जी अच्छे तरीके से भुन गया है। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी चना, जिसे हम पीस करके रखे हुए थे। चना ऐड करने के बाद थोड़ा सा मसाला ऐड कर लेते हैं, जैसे कि आधे छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, इसी के साथ आधा छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड कर देंगे, आधी छोटी चम्मच धनिया का पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ, साथ में आधा छोटा चम्मच CHILLI FLAKES डाल रही हूँ। अगर आपके पास CHILLI FLAKES नहीं है तो लाल मिर्च का पाउडर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ नाश्ते को कलर देने के लिए एक चौथाई टीस्पून ऐड कर देंगे हल्दी का पाउडर और टेस्ट के अनुसार हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक आप हिसाब से डालें, यानी कि फिलिंग के लिए हमें नमक का इस्तेमाल करना है क्योंकि हम चावल के आटे में पहले ही नमक डाल चुके हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और देखिए अगर आलू के चंक्स बड़े बड़े से छूट जा रहे हैं पीसते समय तो आप इस समय आप उसे आलू को निकालें और आलू को फेंके बिल्कुल भी नहीं, उसे आप सब्जी में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे हम सभी चीज़ों को डालने के बाद इसे सात से आठ मिनट के लिए हम अच्छे तरीके से भूनेंगे ताकि चना का जो कच्चा फ्लेवर है और आलू का जो कच्चा फ्लेवर है वो ख़त्म हो जाए। इसे हम सात से आठ मिनट के लिए अच्छे तरीके से भून लेंगे। अभी अच्छे तरीके से भून गई है, गैस को बंद करके इसे मैं निकाल ले रही हूँ प्लेटफॉर्म पे और इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया, क्योंकि मैं डालना भूल गई थी और ये थोड़ा सा ठंडा भी हो गया है। तो इस तरीके से हरा धनिया डालने के बाद इसे हाथों से अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। फिलिंग बन चुकी है, इसे हम साइड में रख देते हैं। नाश्ता बनाने से पहले इस छोटी सी काम को आप जरूर कर ले। अगर आप इसे स्टीमर में स्टीम करने वाले हैं तो उस थाली में सबसे पहले तेल लगा ले, या फिर इस तरीके का थाली इस्तेमाल कर रहे हैं तो सबसे पहले तेल लगा करके नाश्ता बनाने से पहले आप इसे साइड में रख दें। चलिए अब नाश्ता बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए जो हम चावल का आटा लगा के रखे हुए थे उससे आप एक लोई लगा लें इस तरीके से, और इसके दोनों तरफ हम सबसे पहले तेल लगा लेंगे ताकि बेलते समय ये चकले या फिर बेलन में चिपके नहीं। और बस लोई बनाने के बाद इसे बेलन से हल्के हाथों से आप बेलें, ज़्यादा प्रेशर लगाते हुए आप इसे ना बेलें क्योंकि चावल का आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है तो बीच से फट सकता है, इसलिए हल्के हाथों से ही आप इसे बेल लें। और देखिए मैं इसका थिकनेस दिखा रही हूँ, इस तरीके से इसे हल्का सा मोटा रखते हुए हम इसे बेल लेंगे।
अब एक रोटी बेलने के बाद इसको हम छोटी छोटी सी पूरी काट करके तैयार करेंगे। उसके लिए आप गिलास ले लें या फिर कोई भी साफ कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरीके से एक रोटी में से जितनी पूरी निकल जाए उसके हिसाब से आप इसे कट कर लें और एक्स्ट्रा जो आटा निकल रहा है उसे आप हाथों में लेते हुए फिर से लोई बना करके तैयार कर लें। अब जो हम चने की फिलिंग बना करके तैयार किए हुए थे उससे आप इस तरीके से एक रोल बना लें और इस तरीके से हम इसके किनारों में रख देंगे। और जिस तरीके से हम इसे हाफ फोल्ड करते हैं ना, बिल्कुल इसी तरीके से हम इसे फोल्ड करके तैयार करेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से सभी नाश्ते को हम इसी तरीके से बना लेंगे और बनाने के बाद अब इसे हम स्टीम करेंगे।
तो मैं इसे कढ़ाई में स्टीम कर रही हूँ। तो कढ़ाई में सबसे पहले दो गिलास पानी डालें। जैसे ही पानी उबल जाए नाश्ते का थाली रखते हुए दूसरी थाली से आप इसे कवर कर दे।
गैस का फ्लेम हाई रखते हुए इसे 10 से 15 मिनट के लिए हम स्टीम कर लेंगे। और अब मैं आपको 15 मिनट के बाद दिखा रही हूँ, नाश्ता अच्छे तरीके से स्टीम हो चुका है तो बस इसे हम सर्व कर लेंगे। इस नाश्ते को आप गरम गरम में ही सर्व करें, बहुत ज़्यादा टेस्टी और एकदम सॉफ्ट लगता है। तो चलिए, मेरी आज की recipe आपको पसंद आई हो तो वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को SCRIBE कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में जरूर शेयर कीजिएगा। इस नाश्ते को आप टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर इसके साथ आप हरा धनिया की चटनी बना सकते हैं। दोनों के साथ ये नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा।